जल्द ही Jammu वालों को मिलने जा रहा है Jambu Zoo का तोहफा। ये Jambu Zoo कब तक बनकर तैयार होगा, इस पर आज बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं chief wild life warden Suresh Kumar Gupta ji. Sir, JK news today में आपका स्वागत है। सर, सबसे पहले जानना चाहेंगे Jambu Zoo कब तक बनकर तैयार होगा?
Jambu Zoo जो है, वो इस वक्त उसका काम चल रहा है और हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि अगले महीने, एक दो महीनों में उसका जो मेन वर्क्स हैं वो कंप्लीट हो जाएंगे, बट कुछ रीजंस रही हैं। जैसे आप जानते हैं कि कोरोना की तीन वेव्स आई हैं और उन वेव्स का असर जो है वो लेबर पे भी हुआ है, जो हमारे कंट्रैक्टर्स काम कर रहे हैं उन पे भी इफेक्ट रहा है, हमारे स्टाफ पे भी रहा है, लोग भी इन्वॉल्व रहे हैं कि लोगों के रिलेटिव्स की भी डेथ हुई है। तो एक तो एक वो बड़ी वजह रही है जिसकी वजह से थोड़ा सा डिले है। थोड़ा सा हमारा एक फंडिंग का इशू है कि जेकेआईडीएफसी से हमें इसमें फंडिंग आ रही है, तो वहाँ पे उनका एक इशू चल रहा है जिसको वो अब ऑलमोस्ट रिजॉल्व कर चुके हैं कि सितंबर के बाद जो है वो हमारे जो है वो बिलिंग में थोड़ी सी प्रॉब्लम आई है। तो मुझे उम्मीद है कि वो भी कह रहे हैं कि विद इन वीक और सो वो भी हल हो जाएगा। फिर हमें जो ज़ू के लिए क्या होता है कि सेंट्रल ज़ू अथॉरिटी होती है गवर्नमेंट ऑफ india की, तो इसमें हर जो इनक्लोजर जानवर का होता है, इसका जो प्लान होता है, वो सब चीज़ें हम वहाँ से अप्रूव करानी होती हैं। तो वहाँ भी उनकी प्रोसेस का एक अपना एक तरीका है, तो उसमें भी वो हमने अप्रूवल्स वगैरह लिए हैं, तो उसका उसमें भी थोड़ा सा टाइम लगा है। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि हम इसको आने वाले छः सात महीनों के अंदर कंप्लीट कर लेंगे। हमारा टारगेट है कि सितंबर तक इसको हम ऑपरेशनलाइज करवा दें।
सर, Jambu Zoo में कौन कौन सी जो स्पेशल स्पीशीज़ हैं मंगवाई जा रही हैं?
देखिए, Jambu Zoo की कुछ मैं खासियतें आपको बताना चाहूँगा। एक तो ये होगा कि इसके अंदर कोई गाड़ी अलाउ नहीं होगी, इसके अंदर सिर्फ बैटरी ऑपरेटेड गाड़ियाँ चलेंगी या साइकिल चलेंगे या लोग पैदल चलेंगे। दूसरी चीज़ इसमें ये होगी, मतलब इससे कहने का मतलब ये हो गया कि ये इको फ्रेंडली ज़ू होगा। दूसरा इसमें ये है कि हम डिफरेंट स्पीशीज़ ला रहे हैं, जो हमारे यहाँ पे जो स्पीशीज़ हैं वो तो होंगी होंगी, जैसे कुछ नई लाएँ, जैसे लायन है जिसको बब्बर शेर बोलते हैं, वो होगा यहाँ पे। टाइगर, बाघ जिसको बोलते हैं, वो भी इसमें होगा। हमारे भालू की एक किस्म होती है जे एंड के में जिसको ब्लैक बेयर बोलते हैं। एक दूसरी किस्म होती है जिसको बोलते हैं स्लॉथ बेयर, जो प्लेन एरियाज़ में होता है, उसको भी हम यहाँ ला रहे हैं। उसके बाद क्रोकोडाइल जो है, मगरमच्छ जिसको बोलते हैं, वो भी हम इसमें ला रहे हैं। और एक लंबी जो नाक वाला जो क्रोकोडाइल की किस्म है जिसको हम घड़ियाल बोलते हैं, वो भी इसमें हम ला रहे हैं। तो इसमें काफ़ी स्पीशीज़ हैं, अलग अलग स्पीशीज़ हैं, बर्ड्स की भी हैं, तो डिफरेंट होगा, यूनिक होगा ये। और एवियरी इसकी बड़ी यूनिक होगी क्योंकि इसके एवियरी में जैसे पिंज, पिंजरा इतना बड़ा है कि उसके अंदर आप फ्रीली चलेंगे, जानवर पिंजरे में बंद नहीं होगा। बहुत बड़ा एक पिंजरा हो जिसमें जानवर भी फ्रीली उड़ेंगे और आप भी फ्रीली चलेंगे, आप सीधा आप उनको देख सकते हैं। तो एक डिफरेंट टाइप का ये एक कंसेप्ट है।
और नॉर्मली आप जैसे पहाड़ों में देश के बाकी जगहों पे देखते हैं, प्लेन एरियाज़ में जैसे ज़ू होते हैं, दिल्ली में जाएं, चंडीगढ़ जाएं, बेंगलोर जाएं, लेकिन ये ज़ू अलग होगा क्योंकि पहाड़ी एरिया का ज़ू अलग होता है। आप हर टर्न पे आपको नया नज़ारा मिलता है, तो वो चीज़ इसमें देखने को आपको मिलेगी।
सर, जैसे कि आपने बताया कि रेयर स्पीशीज़ होंगे और काफ़ी डिफरेंट तरह की हमें स्पीशीज़ देखने को मिलेंगी, तो एक ज- जो ये रेयर स्पीशीज़ हैं इनके लिए एक डिफरेंट सा माहौल बनाना पड़ता है, एक डिफरेंट सा एटमॉस्फेयर देना पड़ता है, उसके लिए Jammu ज़ू में क्या क्या तैयारी चल रही है?
यही मैं आपसे जैसे बता रहा था कि जो हमारी सेंटर ज़ू अथॉरिटी है, जो गवर्नमेंट ऑफ india जो है उसमें हमारी मिनिस्ट्री के अंडर है, वहाँ जो एक्सपर्ट्स होते हैं वो हर स्पीशीज़ का इंक्लोजर जो होता है उन्होंने उस पर स्पेसिफिकेशन दी है कि हर किस्म के जानवर परिंदे के लिए किस तरह का इंक्लोजर चाहिए, किस तरह का उसमें कितनी जगह चाहिए, कितनी हाइट चाहिए, कितनी लेंथ चाहिए, पानी किस तरह से करना है, वो सारा वो उनका एक सिस्टम है। जब हम वहाँ अपना डिज़ाइन भेजते हैं, जब तक वो उसके हिसाब से नहीं होगा वो उसको अप्रूव नहीं करेंगे। तो वो अप्रूवल होगा तो उसके बाद जा कर के फिर ये हम उसको बनाते हैं। फिर जब वो उसका पिंजरा या वो आप बताएंगे उसका इंक्लोजर जो बनता है, उसके बाद वो आके उसको चेक करते हैं और फिर उसके बाद वो उसको क्लियर करते हैं, तभी जाके हम इसको ऑपरेशनलाइज कर सकते हैं। तो ये हर चीज़ का एक अपना अपना वो है। जैसे लायन या टाइगर होगा तो उसके आगे मोट होता है, यानी कि एक दीवार होगी और उसके आगे ग्रिल होगी, हमने वहाँ से देखना है, और पीछे एक बड़ा खड्डा होता, खाई होती है, ताकि वो जानवर ऊपर चढ़ ना सके। इसी तरह से बेयर का एक अलग का तरीका होता है, दूसरे जो स्मॉल कैट्स होते हैं उनका अलग होता है, जैसे क्रोकोडाइल्स वगैरह उनका अलग होता है, डियर की वैरायटीज़ हैं उनका अलग होता है। तो हर एक का एक अपना अपना है, वो जिस जिस तरह से जिसकी रिक्वायरमेंट है उसको वैसे ही बनाया जा रहा है।
सर, Jammu ज़ू की जिस तरह से हम बात कर रहे हैं, इसका लैंड स्प्रेड कितना होगा और लागत कितनी है इसकी?
देखिए, ऐसा है कि ये टोटल एक सौ तिरसठ हेक्टेयर लैंड है। अभी तो इसका फ़ेज़ वन बन रहा है, तो फ़ेज़ वन जो है ये इसकी बासठ पॉइंट इकतालीस करोड़ का ये प्रोजेक्ट है, जिसको गवर्नमेंट ने अप्रूवल दिया हुआ है। और जब ये कंप्लीट होगा तो उसके बाद फिर हम फ़ेज़ टू में भी काम करेंगे।
सर, Jammu ज़ू जहां बनने जा रहा है तो मांडा ज़ू का क्या सिनेरियो रहेगा कि मांडो मांडा ज़ू को किस तरह से फिर चलाया जाएगा?
देखिए, इसका बेसिकली इशू ये है, मांडा जो है ये मिनी ज़ू है, इसको सेंट्रल ज़ू अथॉरिटी ने मिनी ज़ू रिकॉग्नाइज़ किया हुआ है, क्योंकि हर ज़ू ऑपरेट करने के लिए हमें सेंट्रल ज़ू अथॉरिटी से अप्रूवल लेना पड़ता है। तो कुछ साल पहले जब डिपार्टमेंट ने उनको अप्रोच किया था कि हम Jammu में एक फुल फ्लेज ज़ू बनाएंगे, तो उन्होंने कहा कि चूँकि ये ज़ू सेंचुरी के अंदर है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर है, तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर, रामनगर सेंचुरी के अंदर है, तो उसमें बड़ा ज़ू नहीं कर सकते, मतलब उसको उसमें ज़ू नहीं कर सकते, उसको सेंचुरी से बाहर लेना पड़ेगा। तो फिर उनकी टीम यहाँ पे आई थी दो हज़ार तेरह, बारह तेरह में, उन्होंने ये जगह सेलेक्ट की थी कि ये जगह सूटेबल है। तो उसके बाद इसकी प्रोसेस शुरू हुई जहाँ Jammu ज़ू बन रहा है। तो मांडा मिनी ज़ू जो होगा ये वहाँ शिफ्ट हो जाएगा।
जो मांडा में जो इस वक्त एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर है, इसको हम रेस्क्यू सेंटर बना लेंगे, जो हमारे डिफरेंट एरिया जो Jammu रीजन के हैं, जहाँ कोई एनिमल इंजर हो जाता है या कोई एनिमल को की कोई प्रॉब्लम होती है या कोई लेपर्ड मैन ईटर बन जाता है, तो ये उनको रेस्क्यू करके यहाँ रखा जाएगा, ये रेस्क्यू सेंटर बन जाएगा उनके लिए।
सर, Jammu ज़ू में फुटफॉल कैसा रहेगा? क्योंकि अब मांडा ज़ू की अगर हम बात करें तो यहाँ का क्या फुटफॉल है और वहाँ पर कैसा फुटफॉल रहेगा, उस पर आप क्या कहेंगे?
अ, मैं आपको बता दूं कि जो मांडा ज़ू हमारा है, ये बड़ा छोटा सा है उसके मुकाबले में जो Jammu ज़ू बन रहा है। तो इसमें एवरेज हमारे साल में जो कोई तीन लाख के करीब टूरिस्ट जो विजिटर्स हमारे पास आते हैं, ठीक है। अब कोरोना काल में थोड़ा सा असर भी रहा क्योंकि ज़ू भी बंद रहे, लोगों का भी निकलना बंद रहा, लेकिन नॉर्मल जब रहा है, और अभी भी आप देखेंगे सैटरडे संडे को इतना रश होता है, यहाँ को चलने को जगह नहीं मिलती है। तो उसी तरह से आप देखेंगे कि Jammu ज़ू में तो बहुत अच्छा हमें फुटफॉल होने के चांसेस हैं। The reason being, एक तो उसकी लोकेशन बड़ी अच्छी है क्योंकि आप देखेंगे नेशनल हाईवे के ऊपर है। वैष्णो देवी दर्शन के लिए जो टूरिस्ट जाएंगे वो उनको रास्ते में दिखेगा तो एक अट्रैक्शन रहेगी। Jammu सिटी के पास है वो, फुल फ्लेज ज़ू एक बनने जा रहा है। और kashmir को जो लोग जाएंगे, पत्नीटॉप सनासर घूमने जाएंगे, हमारे डोडा भद्रवाह किश्तवाड़ जो लोग जाएंगे उस साइड, तो सबको रास्ते में एक टेम्पटेशन रहेगी। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि वहाँ पे फुटफॉल तो ठीक ठाक हो जाएगा। मुझे लगता है कि यहाँ पे हमारा, जैसे मैं बोल रहा हूँ, तीन लाख साल का है, तो मुझे पूरी उम्मीद है कि वहाँ से दस बीस गुना ज़्यादा हो जाएगा।
तो जैसे कि आपने कहा था कि फेज़ दो फेजेज़ में ये Jammu ज़ू बनने जा रहा है। जो फर्स्ट फेज़ है वो लगभग छः या आठ महीने के अंदर बनकर तैयार होगा। सेकंड फेज़ की बात करें तो सेकंड फेज़ कब तक बने शुरू होगा और कब तक वो बन बन पाएगा?
देखिए, सबसे पहले मैं बताऊं आपको कि कोई भी ज़ू है ना, वो बेसिकली एक डायनामिक एंटिटी है, स्टैटिक एंटिटी नहीं है। क्योंकि ज़ू में आप कहीं भी आप जाएंगे, कुछ ना कुछ एडिशंस, इम्प्रूवमेंट्स होती रहती हैं। तो फेज़ वन तो हमारा इसलिए है कि चलो हम पहले इसको एक एक प्रॉपर लेवल पर पहुंच जाएं, फिर हम देखें कि हमारा ये जो है इसका किस तरह से हम इसको ज़मीन पर लाए हैं, इस्टेब्लिश किया है और क्या क्या हमें प्रॉब्लम्स रही हैं और आगे हमें नेक्स्ट फेज़ जो वर्कआउट करना है उसमें क्या क्या हम रखेंगे, क्या क्या और स्पीशीज़, क्योंकि अभी हम पहले फोकस कर रहे हैं अपनी लोकल स्पीशीज़ पे और कुछ बाहर से कुछ स्पीशीज़ जो जहाँ पे ईज़िली एडजस्ट हो सकती हैं। इसके बाद फिर हम उन स्पीशीज़ पे भी देखेंगे जिनके लिए हमें थोड़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, तो उन स्पीशीज़ के लिए करेंगे। और आने वाले टाइम में हम ये भी कोशिश करेंगे कि हम यहाँ पे कोई सफारी वगैरह का प्रोविज़न बनाएं जिसमें कि जानवर बिल्कुल फ्री हों, तो इंसान जो होंगे वो बिल्कुल गाड़ियों में बंद होंगे तो और वो उनको खुले में देखेंगे, तो वो भी देखेंगे बाद में, लेकिन उसके लिए पूरी सेपरेट डीपीआर बनेगी, सेपरेट वर्कआउट किया जाएगा, तो वो बाद की बात है।
ये रेयर स्पीशीज़ सर कहाँ कहाँ से आप मंगवा रहे हैं, कौन किन किन स्टेट से मंगवाए जा रहे हैं या बाहर से भी है?
इसमें देखिए ऐसा है कि डिफरेंट ज़ू जो होते हैं उनका आपस में एक्सचेंज प्रोग्राम रहता है, जिसको सेंट्रल ज़ू अथॉरिटी मैंने आपको बताया वो कोऑर्डिनेट करवाती है। वो हमारी नेशनल अथॉरिटी है ज़ूज़ को कोऑर्डिनेट करने के लिए। तो होगा ये कि जैसे हम हमने दिल्ली ज़ू को दो साल पहले एक लेपर्ड दिया था, हमारे पास लेपर्ड ज़्यादा हो गए तो उनको ज़रूरत थी, उसके बदले में वो हमें वो ब्लैक बक दे रहे हैं, काला हिरण दे रहे हैं। तो इसी तरह से हम बाकी ज़ूज़ के साथ बात कर रहे हैं अलग अलग के साथ, तो किसी को हमसे कोई एनिमल चाहिए, कोई हमसे सांभर मांग रहा है, कोई हमें लेपर्ड कैट मांग रहा है, तो जो चीज़ें हमारे पास यहाँ ज़्यादा होंगी वो हम उनको देंगे, बदले में वो हमको देंगे। तो कई बार ऐसा भी होता है हम कमिटमेंट करेंगे, उनके पास ज़्यादा वो कहेंगे दे दीजिए, आने वाले टाइम में आपके पास कोई होगा तो आप हमें दे दीजिए। तो वो सारा क्या होता है, फिर हम सेंट्रल ज़ू अथॉरिटी को अप्लाई करते हैं, वो उसकी परमिशन देते हैं, तो उस परमिशन से वो एनिमल एक्सचेंज होते हैं या एक दूसरी जगह ट्रांसफ़र होते हैं।
सर, इसमें टिकट रेट्स क्या रहेंगे? लोगों को सबसे बड़ी अट्रैक्शन होती है टिकट्स, तो टिकट रेट्स का क्या रहेगा?
अभी वो चीज़ अभी डिसाइड नहीं हुई है, क्योंकि वो मुझे लगता है कि उसमें अभी दो चार महीने लगेंगे, क्योंकि सिविल वर्क जो कंप्लीट हो जाएगा फिर हम इसमें बैठेंगे कि किस तरह से हम इसमें करेंगे। मुझे नहीं लगता टिकट वगैरह का कोई ज़्यादा इशू रहेगा। टिकट वगैरह तो नॉर्मली किसी भी ज़ू में नॉर्मल होती है, बट मेन होता है कि अंदर की चीज़ें, जैसे अंदर वहाँ कैफेटेरिया होगा उस और बहुत सारे क्यास्क होंगे, बैटरी ऑपरेटेड गाड़ियाँ होंगी, वो भी ऑन पेमेंट बेसिस पे होंगी। तो अलग अलग फैसिलिटीज़ जब लोग एंजॉय करेंगे तो उनकी अलग अलग पेमेंट होगी। एंट्री तो नॉर्मली होती है हर ज़ू में, कोई ऐसा कोई वो मुश्किल नहीं है।
सर, आखिर में आपसे ये सवाल जानना चाहती थी कि मेन लेक्स जो हैं Jammu Jammu की, जैसे कि सुरीनसर हैं, मानसर लेक है, इसमें देखा गया है कि कुछ टाइम के बाद जो फिशेज़ हैं वो उनकी काफ़ी मोर्टेलिटी रेट काफ़ी बढ़ जाता है, उसके पीछे क्या रीज़न है?
देखिए, मानसर और सुरीनसर लेक्स हमारी जो हैं वो Mansar Surinsar wild life sanctuary के अंदर पड़ती हैं और ये इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड जो है साइट हैं, इसको रामसर साइट बोलते हैं। जो भी वेटलैंड इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज हो जाता है, इंटरनेशनल स्टेटस बन जाता है उसका, उसको रामसर साइट बोलते हैं। और साथ में ही इसमें हमारी रिलीजियस मान्यताएं हैं। आप जैसा जानते हैं कि वहाँ लोग अपने उनके देवी देवता मानते हैं, वहाँ बाल उतारते हैं बच्चों के, तो कोई वहाँ से फ़िश निकालता नहीं है, कोई फ़िश को इस्तेमाल नहीं करता है। तो फ़िश जब कोई भी जानदार चीज़ जब पैदा होती है तो उसकी एक एज होती है, उसकी एक लिमिट होती है, कोई भी आज तक इमॉर्टल तो रहा नहीं है। तो होता है नॉर्मली क्या है कि जो ओवर मैच्योर फ़िश होती है, जिसकी एज हो गई होती है, तो मोस्टली ये देखने में आया है कि जब विंटर आता है तो विंटर में उसकी थोड़ी मॉर्टेलिटी हो जाती है। तो इस साल नहीं, वो हर साल होती है, बट वो थोड़ी होती है, उसको हम रिमूव कर देते हैं। तो इस साल भी थोड़ी नोटिस हुई, लास्ट ईयर भी नोटिस हुई, उससे लास्ट ईयर भी नोटिस हुई, तो सेम उसी पे चल रहा है वो, उसमें कोई ज़्यादा कोई सीरियस कोई ऐसी बात नहीं है।
सर, Jammu ज़ू के बारे में इतनी जानकारी देने के लिए धन्यवाद।
धन्यवाद, थैंक यू.